Hello everyone, welcome back to the channel. So आज हम एक्सरसाइज 3.2 का इंट्रोडक्शन के साथ आप सभी के सामने आ चुके हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे 3.2 का इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन पार्ट करके उसके बाद हम एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे एंड उसके बाद करेंगे एक्सरसाइज 3.2 सॉल्व टोटली। ओके, तो देखो इंट्रोडक्शन 3.1 में हमने क्या किया था, जस्ट बेसिक्स पढ़ा था। ओके, तो यहाँ पे 3.2 में क्या करेंगे, ऑपरेशंस ऑन मैट्रिक्स। तो सबसे फर्स्ट ऑपरेशंस क्या होता है, addition, right, addition on matrix, addition of matrix. तो सपोज हमारे पास एक ए मैट्रिक्स दिया हुआ है one two three four five, sorry five five six ऐसे दिया हुआ है। ओके, एंड बी मैट्रिक्स कैसा दिया हुआ है, two five six seven one two ऐसा दिया हुआ है। ओके, तो क्या ये मैट्रिक्स का एडिशन पॉसिबल है? तो देखो मैट्रिक्स का एडिशन पॉसिबल कब होता है, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के लिए, सब्ट्रैक्शन के लिए ऑर्डर शुड भी क्या होता है, ऑर्डर दोनों का सेम होना चाहिए। ओके, तो इसका ऑर्डर देखो, number of row into number of column. So row कितना है दो, कॉलम कितना है तीन, राइट, इसका दो रो तीन कॉलम है। तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा matrix multi sorry addition and subtraction possible होगा। सो, अगर हमें ए प्लस बी फाइंड करने के लिए बोलेगा तो क्या करेंगे, देखो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट कॉरस्पॉन्डिंग के साथ ऐड होगा, ठीक है। इसका पोजीशन क्या है ए वन वन, इसका ए वन वन, इसका ए वन टू, इसका A one two, A one three, A one three. मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में बहुत ही अच्छे से समझाया है, आप अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो जल्दी से फटक से इंट्रोडक्शन देख के आइए और यहाँ पे देखिए। ओके, तो देखो यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स एक दूसरे के साथ ऐड होते थे। देखो टू प्लस वन थ्री, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। ओके, यहाँ पे फाइव प्लस टू सेवन आ जाएगा, यहाँ पे सिक्स प्लस फाइव इलेवन आ जाएगा, यहाँ पे देखो five plus seven twelve and five plus one six and six plus two eight. तो ये हो गया हमारा एडिशन ए प्लस बी। अगर सपोज हमें बोल दिया है ए माइनस बी फाइंड करो, डिफरेंस ऑफ मैट्रिक्स, तो डिफरेंस ऑफ मैट्रिक्स का भी सेम रीजन है, क्या होगा, क्या होगा, order should be same. Okay, तो ऑर्डर सेम होने से ही हम मैट्रिक्स का एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं, याद रखनी है ये पॉइंट। ओके, ऐसे ही एवे नहीं कर सकते। ओके, तो देखो अब माइनस करेंगे, ए माइनस बी, ए से माइनस बी में करना है, तो one minus two is minus one, two minus five is minus three, five minus six is minus one. आ रहा है ना समझ में, तो आ रहा है ना, आएगा आएगा धीरे धीरे आएगा, ऐसे अचानक से नहीं आ जाता है, है ना। तो five minus seven minus two, five minus one four, six minus two four. तो ये रहा हमारा A minus B and A plus B. समझ में आया? अगर नहीं समझ में आ रहा तो जल्दी से कमेंट में कमेंट करो कि आपको कौन सा पार्ट समझ में नहीं आया, मैं आपको एकदम विस्तार से समझाने वाली हूँ। ओके, तो चलो अब देखते हैं प्रॉपर्टीज, एडिशन प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो मैट्रिक्स का कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं अंडर एडिशन, तो वो क्या-क्या होते हैं वो हम देखेंगे विस्तार से, विस्तार से तो नहीं, स्पीड से देखेंगे। ओके, सो नंबर वन होता है कम्यूटेटिव। कम्यूटेटिव मतलब क्या होता है? कम्यूटेटिव लॉ मतलब क्या होता है? क्लास एट में पढ़ते आ रहे हैं ना, कम्यूटेटिव लॉ मतलब क्या होता है। तो देखो, अगर हमें दो नंबर दिया है A plus B equals to B plus A, ऐसा होता है। मतलब अगर हमारा मैट्रिक्स ये ए है, ये बी है, इसको ए प्लस बी करे या बी प्लस ए करे, आंसर शुड आएगा क्या हमारा, दोनों इक्वल। ओके, तो जैसे यहाँ पे देखो एग्जाम्पल के तौर पे टू प्लस फाइव किया और फाइव प्लस टू किया, तो आंसर क्या आएगा, इसका भी सेवन ही आएगा, इसका भी सेवन ही आएगा, है ना। तो ये याद रखनी है, कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करता है in case of addition. Okay, ये एडिशन के लिए है, एडिशन प्रॉपर्टी, ऐसे ही सब में नहीं जोड़ देने का, ठीक है। एडिशन का प्रॉपर्टी होता है कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करता है। नेक्स्ट क्या है हमारा, associative law. Associative law, associative law मतलब तीन नंबर लेंगे हम, उसमें पहले दो को ऐड करो फिर तीसरे को ऐड करो, जैसे कि A plus B plus C, तो पहले ये दोनों को ऐड करके इसको ऐड करो, या फिर A plus B plus C, या इन दोनों को ऐड करके इसको ऐड करो। लाइकवाइज हम एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे, ये एग्जाम्पल था, ओके, ये भी एक एग्जाम्पल लेते हैं। आ, चलो नंबर कुछ ले लेते हैं, two plus five plus, three, तो पहले मैं इसको ऐड करती हूँ, ओके, और इधर two plus five plus three, तो फिर इधर इसको ऐड करती हूँ पहले, ओके। तो देखो five plus two seven plus three, इधर क्या आएगा two five plus three eight हो जाएगा, सेवन प्लस थ्री टेन, इधर इधर भी टेन, तो सेम आ रहे हैं। तो एडिशन में क्या होता है, कम्यूटेटिव लॉ फॉलो होता है, समझे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी होता है हमारा existence of additive identity. Additive identity मतलब, हाँ, एडिटिव आइडेंटिटी मतलब एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी मतलब, मतलब, मतलब एडिटिव आइडेंटिटी मतलब कोई भी ऐसा नंबर, अगर सपोज मैं टू ले रही हूँ ना, इसमें क्या ऐड करें कि हमारा आंसर टू आए, राइट। तो इसमें हम क्या ऐड करेंगे कि हमारा आंसर टू आएगा, तो इसमें हम क्या ऐड कर सकते हैं, जीरो ऐड कर सकते हैं, कर सकते हैं ना, two plus zero is two. तो इधर क्या होगा हमारा एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी में ए प्लस ये जीरो मैट्रिक्स तो पढ़ा है ना, नल मैट्रिक्स, इंट्रोडक्शन में आप बहुत अच्छे से देख के आ सकते हो उसको, और जीरो प्लस ए करने से हमको क्या मिलेगा, ए, ओके। तो एडिटिव आइडेंटिटी क्या होगा, जीरो मैट्रिक्स, या फिर आप उसको क्या बोल सकते हैं, नल मैट्रिक्स, ओके। नेक्स्ट होता है हमारा inverse, existence of inverse, okay. ये सब प्रॉपर्टी बहुत अच्छे से करनी है। एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स होता है, ओके, एडिटिव इनवर्स ये जस्ट एग्जाम में तो वैसे कुछ पूछता नहीं है इसमें से, बट आपको for your kind information just पढ़ना पड़ता है। ओके, तो देखो हमारे पास आ, कोई नंबर ले लेते हैं, जैसे कि मान लो कि फाइव ले लेते हैं। ओके, और इसमें हम क्या ऐड करेंगे कि हमारा आंसर जो आएगा वो एडिटिव आइडेंटिटी आएगा, मतलब जीरो आएगा। ओके, तो एडिटिव आइडेंटिटी हमारा जीरो है, है ना। तो फाइव में क्या ऐड करेंगे कि जीरो आएगा, तो आप सोचो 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 जल्दी जल्दी सोचो। तो फाइव में हम माइनस फाइव अगर ऐड कर दे तो देखो plus minus minus five minus five zero आ जा रहा है, आ रहा है ना, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आ रहा है। तो देखो अगर ए हमारा मैट्रिक्स है तो उसमें हम अगर माइनस ए ऐड कर दें तो क्या आएगा, जीरो आएगा ना। या फिर पहले माइनस पहले ए ऐड करो या फिर पहले माइनस ए ऐड करो, दोनों केस में क्या आएगा हमारा जीरो ही आएगा। समझ में आया? बहुत इजी है, बहुत इजी है, एकदम से इजी पीजी है। ओके, बहुत ही इजी है। तो चलो एक एग्जांपल कर लेते हैं हम, बहुत आसानी से फटाक से कर लेते हैं। ओके, हाँ जी, तो हमारा एग्जाम्पल जो है एकदम से आप लोगों के सामने रेडी होके आ चुका है। तो देखो ए मैट्रिक्स दिया है root three one minus one two three zero and B दिया है two root five one minus two three one by two and find क्या है ए प्लस बी, प्लस में दिया है तो हमको क्या कंडीशन याद करना पड़ेगा, दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए, ऑर्डर शुड बी सेम। तो देखो इसका ऑर्डर कितना है टू बाई थ्री, इसका ऑर्डर कितना है टू बाई थ्री। ऑर्डर निकालना अभी तक आपको एकदम मक्खन मार के एकदम क्रिस्टल क्लियर आ जानी चाहिए, राइट। तो यहाँ पे देखो ये ऑर्डर सेम है तो हम आराम से ए प्लस बी करके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऐड कर सकते हैं। तो देखो two, two plus root three क्या होगा, टू प्लस रूट थ्री, क्योंकि ये इरेशनल नंबर है, ये रियल नंबर है तो नहीं कर सकते ऐड, तो हम अलग अलग लिखेंगे। यहाँ पे क्या होगा वन प्लस रूट फाइव, यहाँ पे देखो माइनस वन प्लस वन क्या हो जाएगा जीरो होगा ना। अब देखो two minus two zero, three plus three six, यहाँ पे क्या zero plus one by two, one by two, तो ये हो गया हमारा ए प्लस बी। समझ रहे हो ना, बहुत इजी है ये यहाँ पे। ओके, जस्ट आपको याद रखनी है कि एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन में हमारा ऑर्डर एकदम से सेम टू सेम होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एक डिफरेंस का, उसके बाद हम चलेंगे मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिक्स। हाँ जी, तो डिफरेंस वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पे ए इक्वल्स टू ये दिया हुआ है, बी इक्वल्स टू ये दिया हुआ है, तो क्या फाइंड करने के लिए बोल रहा है ए माइनस ऑफ बी, तो minus and addition and subtraction के लिए ऑर्डर शुड बी सेम। तो ऑर्डर देख लेते हैं पहले, ये सेम है, है ना, ये भी सेम है, तो क्या करेंगे A minus B equals to, पहले मैट्रिक्स लिख लेते हैं one two three two three one and this is minus, then three minus one three minus one zero two. तो देखो इसके दो तरह से कर सकते हैं आप आराम से। एक तो क्या करेंगे आप इधर से माइनस कॉमन निकाल के ये सब माइनस बना के इधर प्लस लिख के आराम से कर सकते हैं, और एल्स अगर आपका एकदम से मैथ्स बहुत ही स्ट्रोंग है, है ना, आपको प्लस माइनस करने में कोई डिफिकल्ट नहीं आती है, तो हम ऐसे भी डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो देखो वन माइनस थ्री मतलब माइनस टू आएगा, आएगा ना? One minus three is minus two आएगा ना? आएगा आएगा, जरूर आएगा। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, टू माइनस माइनस वन, देखो ऐसे ऐसे, यहाँ पे देखो टू माइनस, उसके बाद ऑलरेडी माइनस है, तो यहाँ पे क्या आएगा, two minus minus plus one, तो यहाँ पे आएगा हमारा थ्री। ओके, यहाँ पे देखो three minus three is zero, two minus of minus one, तो यहाँ पे भी सेम आएगा three, three minus zero is three, one minus two is minus one, है ना। तो ये हो गया हमारा ए माइनस बी। तो नेक्स्ट हमारा प्रॉपर्टीज आता है, ऑपरेशन ऑन मैट्रिक्स जो आता है वो है multiplication of matrix by a scalar. तो उसको देखते हैं आसानी से। हाँ जी, तो हमारा नेक्स्ट ऑपरेशन क्या है, multiplication of a matrix by a scalar. Okay, तो देखो अगर सपोज हमारे पास एक मैट्रिक्स दिया हुआ है, मान के चलो आप कुछ भी लिख सकते हो, three one four root three seven minus three two zero five, ऐसा कुछ दिया है। एंड आपको बोल रहा है इसमें कुछ आप मल्टीप्लाई करो, means multiply multiplication by a matrix by some scalar number. Okay, तो अगर सपोज आपको फाइंड करने के लिए बोल रहा है two A, three A find करने के लिए बोल रहा है सपोज, ओके, तो थ्री ए फाइंड करो आप लोगों के लिए बोल दिया, मतलब आपको ये थ्री एक लाइन में मल्टीप्लाई नहीं करनी है, सारे के सारे एलिमेंट्स में मल्टीप्लाई करनी होगी। ओके, तो देखो थ्री ए करना है, मतलब यहाँ पे थ्री और ए का value three one four root three seven minus three two zero five. तो हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा, यहाँ से देखो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा twelve, three root three, three seven जा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री जा नाइन, लेकिन माइनस नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री जीरो जा जीरो, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो ये होगा हमारा final answer. Multiplication by a matrix scalar का मतलब किसी भी नंबर से हम आसानी से किसी मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और नेगेटिव ऑफ मैट्रिक्स किसको बोलते हैं, जिसमें हम माइनस वन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो हम देखेंगे अब properties of matrix. Matrix multiplication आपको नहीं आती होगी, इसलिए मैं आपको पहले मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन सिखाऊंगी। ओके, तो देखो एक होता है हमारा मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। ओके, आसानी से समझनी है मल्टीप्लिकेशन। ओके, तो सपोज देखो हमारे पास क्या होगा, एक हमारा दो मैट्रिक्स है। ओके, ए दिया है हमें two three one two four five ऐसा दिया है। ओके, तो इसका ऑर्डर क्या होगा, थ्री बाय टू। एंड हमको बी दिया है, देखो देखो बहुत आसानी से देखो, अच्छे से देखो, है ना, अच्छे से देखना है। ओके, देखो हमको बी क्या दिया है, हाँ जी, तो हमको बी क्या दिया है, one minus one two zero three four, तो इसका ऑर्डर क्या होगा, दो रो है तीन कॉलम है, है ना। तो देखो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का एक इसमें भी एक कंडीशन होता है, जैसे कि एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन में क्या था condition, order should be same. तो यहाँ पे देखो इसका कॉलम एंड इसका रो क्या होना चाहिए, बराबर, इक्वल होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, है ना। तो हम नए मैट्रिक्स जो हमारा आंसर जो आने वाला है रिजल्ट वाला, रिजल्ट का ऑर्डर क्या आएगा, देखो कैसे निकालते हैं, इसका रो और इसका कॉलम। तो देखो क्या है इसका रो और इसका कॉलम थ्री बाय थ्री का, तो हमारा न्यू मैट्रिक्स क्या आएगा, थ्री बाय थ्री का। तो देखो ए बी हम फाइंड कर रहे हैं, आराम से ए बी फाइंड करेंगे, धीरे धीरे फाइंड करेंगे, ओके। तो ए बी आप लिख लेना यहाँ पे। तो देखो कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, रो वाइज देन इधर कॉलम, समझ में आ रहा है, आना तो चाहिए, बहुत ईजी है। देखो two three one two four five, उसके बाद थोड़ा सा स्पेस छोड़ेंगे, one minus one two zero three four, याद रखनी है इधर थ्री बाई टू और टू बाई थ्री, इसका कॉलम इसका रो सेम होगा तभी मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल होता है, ओके। तो देखो हमको मल्टीप्लाई कैसे करनी है, रो इधर कॉलम, ओके। तो देखो यहाँ पे यहीं पे कर लेते हैं, ओके। सो देखो ये ऐसे करनी है, टू वन जा, आराम से लिखनी है, धीरे धीरे लिखनी है, टू वन जा टू प्लस थ्री जीरो जा जीरो हो जाएगा। फिर फर्स्ट रो खत्म हुआ, फर्स्ट कॉलम खत्म हुआ, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम करेंगे अब, my two into minus one minus two plus three three जा नाइन, ये हो गया फर्स्ट रो सेकंड कॉलम खत्म हुआ। अच्छे से फिंगर रख के करिएगा, कंफ्यूजन एकदम से नहीं होगा, ओके। टू टू जा फोर प्लस फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये हो गया, okay. Then next one one जा वन, टू जीरो जा जीरो, माइनस वन, टू थ्री जा सिक्स, वन टू जा टू प्लस फोर टू जा एट, ऐसे करना है, हाथ रख के करना है, उंगली रख के करिए, ज़्यादा कंफ्यूजन ही नहीं होगी कुछ भी, है ना। फोर वन जा फोर, फाइव जीरो जा zero, four into minus one minus four, five three जा प्लस फिफ्टीन, बीच में प्लस लगानी है इधर, ओके। फोर टू जा एट प्लस फाइव टू जा फाइव फोर जा ट्वेंटी। अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं, देखो अब इसको जस्ट सॉल्व करनी है, बहुत सिंपल है। टू प्लस जीरो टू हो गया, नाइन माइनस टू सेवन हो गया, this is two, okay, this is two, and twelve plus four बारह चार सोलह, है ना, वन प्लस जीरो वन, ये क्या है, छः में से एक गया तो पाँच, आठ दुई दस, है ना, चार प्लस जीरो चार, पंद्रह में से चार को माइनस करेंगे तो कितना होगा, ग्यारह ना, बीस आठ अट्ठाईस। तो ये देखो ये हो गया हमारा मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन। तो इसका भी कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, तो इन जनरल हम कुछ प्रॉपर्टीज लिख लेते हैं, बाकी सब डिटेल्स हम जब एक्सरसाइज टू पॉइंट करेंगे ना तो बहुत ही धीरे धीरे करेंगे, बहुत ही आसानी से करेंगे, बहुत मजे आने वाले, ओके। तो देखो प्रॉपर्टीज लिख लेते हैं इधर, आप बहुत या अच्छे से याद रखना, ओके। बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉपर्टीज, अंडर क्या है, मल्टीप्लिकेशन के अंडर है, ओके। एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन का प्रॉपर्टीज अलग होता है, मल्टीप्लिकेशन का अलग होता है, ओके। तो आपको बहुत ही ध्यान से याद करनी होगी, ओके। सो क्या होता है मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, क्या होता है, नॉन Non commutative. Non commutative means in general क्या होता है हमारा A B not equal to B A, whereas addition and sub addition में क्या होता है A plus B equals to B plus A. लेकिन हम मैट्रिक्स में क्या कहेंगे कि in general A B is not equal to B A. Okay, समझ में आया? आया ना? ओके, एंड, uh, जीरो मैट्रिक्स अगर हम टू नॉन जीरो मैट्रिक्स लेते हैं तो उसका आंसर क्या जीरो मैट्रिक्स भी आ सकता है। ओके, और दूसरा प्रॉपर्टीज देखते हैं एसोसिएटिव में क्या होगा, क्या होगा, क्या लगता है, क्या लगता है एसोसिएटिव में क्या होगा? कम्यूटेटिव तो फेल कर गया, एसोसिएटिव में क्या होगा? देखो एसोसिएटिव में हम तीन मैट्रिक्स लेंगे तो ए बी को पहले करेंगे, उसके बाद सी को मल्टीप्लाई करेंगे, राइट? या फिर ए बी सी, पहले बी सी को कर लेते हैं या फिर ए को करते हैं बाद में, तो ये होल्ड करता है, बट कम्यूटेटिव होल्ड नहीं करता है, नॉन कम्यूटेटिव। ओके, नेक्स्ट क्या होता है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव मतलब पता है, पता है कि नहीं? नहीं पता तो हम बता देंगे, क्या फर्क पड़ता है, है ना, सीखने तो आए हैं ना। डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, तो डिस्ट्रीब्यूटिव मतलब क्या होता है? देखो अगर हम एक मैट्रिक्स से दो मैट्रिक्स एडिशन कर रहे हैं, ए प्लस बी, इधर क्या आएगा A B plus A C, और अगर आप क्या कर रहे हो ए प्लस बी और सी से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पे क्या आएगा A C plus B C, ये आना चाहिए। तो ये क्या होता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ भी होल्ड करता है। ओके, मजा आ रहा है ना, बहुत आने चाहिए मजे तो, है ना। और इसमें क्या होता है एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी कर लेती है। ओके, तो एग्जिस्टेंस इधर तो जगह नहीं है, इधर कर लेती है। ओके, एग, ओके, तो देखो ए, क्या बोलते हैं addition and sub, addition, sorry subtraction नहीं, एडिशन में क्या होता है आइडेंटिटी एलिमेंट उसका जस्ट इनवर्स नेगेटिव वाला ना, वेर एज क्या होता है मल्टीप्लिकेशन में एडिशन, सॉरी आइडेंटिटी क्या होता है, मैंने पढ़ाया है इंट्रोडक्शन चैप्टर में, पता है ना। तो देखो I I I I I A equals to A I क्या देता है हमको ए, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स क्या होता है आई होता है, आई। ओके, तो यहाँ तक था इंट्रोडक्शन 3.2। उसके बाद हम बहुत ही आसानी से क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, है ना। आपको कुछ होमवर्क मिलेंगे, आपको खुद भी करने पड़ेंगे, राइट, क्योंकि मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रही हूँ तो आप कुछ तो एफर्ट्स दिखाओ कि आप भी कर रहे हो साथ साथ में, है कि नहीं, है कि नहीं। तो देखो आप अच्छे से करो। नेक्स्ट, अ, वीडियो में मैं कराऊंगी कुछ एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स तो नहीं कराते, एग्जाम्पल्स के क्या कराएंगे, एग्जाम्पल्स आप खुद भी ट्राई कर सकते हो, बुक में सॉल्यूशन दिया गया है। डायरेक्ट हम करेंगे 3.2।
उसके बाद हम तो बोर्ड में रॉक करने वाले हैं, राइट। तो आ, मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन आप इंट्रोडक्शन को बहुत अच्छे से पढ़ो, बहुत अच्छे से समझो, उसके बाद एक्सरसाइज थ्री पॉइंट खुद से करने की ट्राई करो। अगर नहीं होता है तो मैं हूँ ना, हम मिल के करेंगे, ओके। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, see you, take care. अगर यहाँ तक रुके हो, वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को जल्दी से लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलना, ओके।